दोस्तों आपका स्वागत है इंडियन इंडिस्ट्रियल टिटोरियल में दोस्तों फिर से आज रोगे हैं बहुत सारी वेकंसी लेकि जैसे कि आप फैस्ट वेकंसी देख रहें निशनल फर्टिलाइजर लिम्टेट तो यह नोटिफिकेशन नमर आप याद रखें 05 अपॉन में नोटिफिकेशन के उर्टिकाइट बारे मही आप उसे जानकारी दूँगा तो यहां वेक यहां पर देख रहें हो मेंनेजमेन्ट ट्रैणिंग की लिए वेकंसीज है पर जाहाँ बकेमिकल के लिए यह चार वेकंसी है न्धेजर में तीन ओवीस के लिए एक है कि आपक मेकनिकल के लिए 75 अदर्जर चार अदर्जर में एक को वीची के लिए मैण में ट्रैनी इंस्ट्रुमेंटियशन के लिए थृष्पट नेकस्ट बात करूं तो मैंने पन्तर गाईन कभी डिले लएकेंशी शांतवाद ग्लाभ स्टाइन ही और घ्व स्टी जिए और के लिए Amie तो मैंने फ़ाद उसलिए फाइरणकस्ते के लिए था को आślता के अफ़ पांच पर चाइव से दियिता बात करूप यहाँ पर qualification क्या क्या है तो मैंने मैं training chemical के लिए यहाँ पर age limit जो है 27 year रखी गई है और full time regular engineer degree B.E. B.T.E.C. B.E.C. engineering in chemical engineering और chemical technology चलेगा 60% के साथ होना चाहिए या आपके पास AMIE in chemical engineering ऐसी दोस्तों mechanical वालों के लिए यहाँ पर age limit वही है लेकर relative होना चाहिए branches, qualification same है next बात है लेक्टिकल के लिए भी same है instrumentation के लिए भी ही criteria same है और यहाँ पर बात करो शिविल के लिए भी same है और chemical lab के लिए यहाँ पर जो qualification है वो MSC chemistry मेने हो 60% के साथ मागा गया और मैंने मैं training fire and safety के लिए full time degree B.T.E.C. fire engineering safety and fire engineering भी 60% के साथ यह आपका full time degree B.T.E.C. B.E. B.C. engineering electrical mechanical chemical with divisional official course from N.F.S.C. N.A.G.P.O.R. with minimum 70% बात डिगरी in engineering and divisional official course तो यहाँ पर जो आपका course है वो full time regular होना चाहिए तो यह आपको यहाँ पर count किया जाएगा अगर आपका distance learning है तो आपको यहाँ पर count नहीं किया जाएगा बाकि की चीजें यहाँ पर बता दीगें जन्ने आपको खुशे पढ़ना है जो छोटी-छोटी चीजें है उनसे आपका reject किया जा सकता इसलिए अच्छे से पर लें आपको बता भी दूँगा यह notification आपको कहां में लेगा यह जो आपको cut off data है वो दोस्तों आपको 30, 11, 2020 के साब से count जाएगी यहां पर application भी 700 रुपए रखा गया है प्लस bank charge ठीक है और बाकी की category लिए अलगला charge बता दिये गया है ठीक है selection process क्या है वो चीज जानना बहु जरूरी है तो यहां पर जो selection process है दोस्तों वो आपका पहले depend करेगा अपने form को कैसे बढ़ा है अगर आप यहां पर इस तरीके से दिया हुआ इस तरीके से बढ़ते हो तो आपको first जो है वो rejection नहीं होगा यहां पर बता दिया गया है कि आपका application बाइस बारह दोजार वी से start हो चुका है जो आपको ना टी आई ओ नाल एफियार टी आई एलाई जडी आर एस डाट कॉम पर जाना है उसमें carrier उसमें रिक्यूर्मेंट्स एन एफल में जाना है उन्वें जो रिक्यूर्मेंट्स और मैंनेमेंट्रेनिंग इन टेक्निकल में जाना है जहां पर दोस्तों इसका लाज़ डेट है 2021 साड़े पांच वजे तक ठीक है यह सारी क्राइटरिया आपको फुल फिल करना है फिर नेक्स स्टेप है ओनलाइन टेस्ट होगा उसके साब से तो यहां पर ओनलाइन टेस्ट के लिए बहुत सारी जगें कंडेक्ट की गई है जैसे चम्मू कश्मीर बहुपाल चंडीगर धहली न्सीयार नकलो हैदराबाद एमदाबाद बैंगलोरू बहुनेश्वार चै पर्सेनल इंट्रिव होगा थीक है तो आप पर यह फाइनल सालेक्षिन कैसी कैसे होगा औरें टेस्ट का 80% परस नीट्यू भाप का 20% एड ओगा इस तरीके से 100% होगा एड तो यहां पर आपको कितना पेमेंट मिलेगा कितना मिलेगा वह जानकारी भी यहां पर दी गई है ठीक है यहां पर क्या किस कैटजरी को क्या क्या चूट दीगी है वह चीजें सारी यहां पर नोट में बता दीगी है उनके लिए आपको境 नुट आपको answers यहां पर अच्छी थरीके से आपको पता दिए जनला इंस्ट्रेक्शन से दिए जिनको आपको फॉलो करना अच्छे से तो मैं आपको लेकर चलता हूं इसकी ओफिशली वेबसाइड पर जहां से आपको ज्यादा से ज्यादा इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो तो दोस्तों देख रहे हो गए आप मै यहाँ पर जाना रहे गा मैं आपको पता रहे था मेरे को जाना रहे गा केरियर में यहाँ पर देख रहा हो मैं इसे प्रेस कर दिया मेरे सामने कुछ इस चजी के इंटरफेस आगया तो यहां पर आपको दोको एड़ीजमेंट मिल गया और एपलाई option मिल गया तो मुझे apply करना है डाउनलोड करना तो डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं तो डारेक्ट अपलाई पर प्रेस कर सकते हैं डारेक्ट अपलाई पर प्रेस करने के बाद आप यहां पर अपनी करना तो मुझे किस के लिए करना है तो मुझे जैसे केमिकल लैब के लिए करना है क्या डालना जो भी डालना आगे-आगे हम यहां पर सारी डिटेल्स यहां से सारी जानकारी देते रहेंगे जैसे यह मांगता रहेंगा तो दूस्तों नेक्स्ट वेकेंसी तरफ बढ़ते हैं नेक्स्ट वैकेंसी ओपी तीसील में है यहां पर दोस्तों आप देखोगे तो ट्रिगिडी एंड टेक्निक सियन मतलब डिप्लोमा अप्रेंटिश के लिए वैकेंसी है यहां पर दोजार अठार है उननीस पीस के पास आउड़ी यहां पर सकते हैं ग्रेजुएटब्रेंटिश के लिए बात करऊं तो एंड अलेक्टार एंड एलॉक्तिकल एंड एलेक्टर्रो आनuba दोलेखेंटरिक्स Protection के लिए चालीश वैकेंसीया मतलब इसके रखागार नौजार तैक्निशन डिप्लोमा अपरेंटिश के लिए इलेक्तिकल के एफ देडियो के लिए नबबे रखं़ गया है यहां पर मिनिमम् निपनेटीशन के लिए ट्यूइटिशक आपकी क्वालिफिकीशन वो ना च्हेजीड आपको बाता दिया गया यह आपका इंसेटुट अछा है रहे ना च्हा उप प्रूबलाटिश्क यहां पर बात करों ट टेकनिशन डेप्लोमा अफ्रेंटिज के लिए ताँ डेप्लोमा होना चाहिए आपके पास कोई अच्छा इंस्टीट हो जो और मतलब बैलेटो तो आपका होना चाहिए यहां पर दोस्तो आ रिलेटिव ब्रांचे से होना चाहिए इस लिम्मिट यहां पर गवर्मेंटिकर रूल के साब चे रेजर्वेशन जो आपको बता दिया गया मिजी और यहां पर डूरेशन जो ट्रेनिंग है वो वनियर है यहां पर सेलेक्शन जो प्रोसेश है वो यहां पर दोस्तों फाइनल जो है सेलेक्शन है वो आपका सेटिफिकेट वेरिफिकेशन और पर्सनेंट टू बाई ओपी तीसी एल उसके साबसे होगा बात आता है कि आप अपको दिक्कत ना हो तो आप यहां पर देख पार होगे कैसे कैसे आपको लॉग इन करना है फिर वहां पहुंचना है कैसे कैसे आप अप्लाई कर पाओगे वह सारी चीजें यहां पर बता दी गई है कि आप अगर किसके लिए प्लाई कर रहे है उसके लिए प्लाई कर रहे है तो यहां थे प्लाई कर पाओगे उसके लिए प्लाई कर रहे है तो आप मतलब बता दिये गए अब देख पार होगे तो नेक्स्ट जो सारी जानकारी है वो दिये दी गई है इसका जो activity है वो जो जो चे पूरी बता दीए गए के declaration of shortlisted candidate 6 2021 वो सारी चीज यहां पर बता दी गई है इन टूर शॉट रिश्ट केंडिड़ेट 13 2021 ग्लास्ट है और यहां पर पब्लिक वह पंद्र एक 2021 बता दे गई है कि फाइनल लिस्ट जो आ जाएगी आपकी तो यहां पर बिफॉर पांच जनवरी जो आपको रेजिस्टेशन करना पांच जनवरी 2021 से पहले-पहले करना रहेगा आपके इसके ओपिशली वेबसाइट पर भी जा सकते हैं यहां पर सारी चीजें बता देगी है उन्हें आपको खुछ से पढ़ना रहेगा कोई भी जानकारी चाहिए तो यहां पर उपिशली भी मेलाडी दीगी है जिस पर आप जा सकते हैं तो इसी कंपनी में गेट के थ्रूबी वेकेंसी निकली हुई है जिसका लाज एक्टर अटाइज भारत 2020 ठीक है जो मैंने में ट्रेनी लेक्टिकल के लिए वेकेंसी हैं आपको बता दीगी है मैं आपको इसका पूरा बता देता हूँ तो सौट में ही और भी वेकेंसी ने तो भी मैं आपको यहीं पर बता देता हूँ ठीक है आप यहां पर पाड़ल है जहां पर डिगरी इलेक्टिकल एलेक्ट्रीक्राइट्ट्रोंग्स इंजिनिरिंग साथ परसेंट के साथ मांगा गया है अपका जो गेट इसकोर यहां प प्राप पाओंगा यहां पर जो है फिर रखी गई जार रुपए ऑтора 500 रुपए मतला जार रोपए अंतना इसी में से यहां पर बता दे गया है तो मैं आपको कितना डेटा कितना इस्ट्रेट्चर का जो सिगनीचर यहां पर बता देगे आपको यहां पर जो सारी चांकारी दी गई है और फाइनली यहां पर डेट बता दी है और लड़ी मैं बता चुका हूं तो मैं आपको लेकर चलता हूं अपिशली वेब साइट तो मैंने सबसे पहले सर्च किया फिसे मीने टेनी प्रेश पर हां ऊब ऐखा तो में अबनांगों कि तरफ या कि अब två दीक्स किता हूं लहां तो मिआ तो यहां पर प्रेंटला मुझे Idis